तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे resolution के बारे में। जैसे हमने सुना ही होगा, ये SD है, HD है, full HD है, अल्ट्रा HD है, क्वाड HD है, 4K है। तो इन सारी चीज़ों को भी समझना ज़रूरी है, क्योंकि जब भी हम कोई एक स्मार्टफोन लेते हैं उसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है उसका display. अब display जितना ज़्यादा बेहतर होगा उतना ही आपको अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिलेंगी और अच्छी वीडियोस क्वालिटी मिलेंगी और आपको चलाने में भी मजा आएगा। तो इन चीज़ों को समझ लेते हैं कि resolution होता क्या है। तो मेरा नाम है azeem, आप देख रहे हैं online azeem. चलिए शुरू करते हैं। पुराने जमाने में जो हमारे पास टीवी हुआ करता था वो बड़ा भद्दा सा टीवी, उसमें SD resolution होता था और वो भी हमको अच्छा लगता था। क्यों? क्योंकि हमारे पास ऑप्शन नहीं था ना, तो इसलिए वो भी हमको बढ़िया लगता था। अब SD resolution में जो पिक्सल्स होते हैं वो 640 बाय 480 पिक्सल्स होते हैं, यानी कि उसकी ऊंचाई जो होती है वो 640 पिक्सल्स होती है और उसकी जो लंबाई होती है वो 480 पिक्सल्स होती है। अब स्क्रीन के साइज से resolution को कोई फर्क नहीं पड़ता है, स्क्रीन का साइज जितना भी हो। अब आप इस एग्जांपल से समझिए कि मान लीजिए आपके पास एक छोटी सी 14 इंच की टीवी है जिसका resolution SD है, यानी कि 640 बाय 480 पिक्सल्स। अब उस छोटे से टीवी में आपको पिक्चर क्वालिटी कहीं ना कहीं अच्छी ही लगेगी, resolution कम है फिर भी वो कहीं ना कहीं ठीक ठाक लगेगी। लेकिन अगर यही SD resolution को आप किसी 21 इंच के टीवी में आप अगर देखेंगे तो आपको फर्क पता चलेगा। resolution आपके सामने रहेगा, कहीं ना कहीं वो धुंधला हो जाएगा, थोड़ा सा ब्लर इफेक्ट आएगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, आपको समझ में आएगा क्लियर कि उसी resolution को हम जब छोटी स्क्रीन में देख रहे थे तो वो बहुत ज्यादा अच्छी लग रही थी बड़ी स्क्रीन की अपेक्षा। अब इससे ऊपर का resolution होता है HD resolution, ये होता है 1280 इंटू 720p, P मतलब पिक्सल, तो इसे हम 720p भी कहते हैं। ये HD resolution होता है। इसके बाद आता है full HD resolution. आपने बहुत से mobile के स्पेसिफिकेशंस देखे होंगे तो उसमें आपको पता चला ही होगा कि ये जो स्मार्टफोन है ये full HD support करता है। इसका मतलब ये है कि उसका जो resolution है 920 इंटू 1080p होता है। ये full HD की कैटेगरी में आता है। full HD resolution अधिकतर स्मार्टफोनों में देखने को मिल जाता है। ये एक अच्छा resolution माना जाता है। full HD में आपको कलर्स बढ़िया मिल जाते हैं, कॉन्ट्रास्ट अच्छा मिल जाता है, ब्राइटनेस अच्छी मिल जाती है। इस टाइप से आपकी जो कलर रिप्रोडक्शन होता है वो आपको बेहतर मिल जाता है full HD में। अब इससे ऊपर आता है 2K। 2K को हम QHD और क्वाड HD के नाम से भी जानते हैं। 2K में 2560 इंटू 1440 पिक्सल्स होते हैं। इतने पिक्सल्स आपके एक छोटे से 5 इंच या 6 इंच के स्मार्टफोन के हिसाब से बहुत ज्यादा है। इसमें आपको बहुत अच्छी ब्राइटनेस मिल जाएगी, पंची कलर्स मिल जाएंगे, अच्छा कॉन्ट्रास्ट मिल जाएगा। इस हिसाब से आप ये समझ सकते हैं कि इसमें इतने ज्यादा पिक्सल्स होने की वजह से इसकी जो display क्वालिटी है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। इसके बाद आता है 4K resolution. अब 4K resolution जो है वो बहुत ज्यादा है, मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में पिक्सल्स होते हैं, बहुत ज्यादा आपको कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलेगा, बहुत ज्यादा ब्राइटनेस मिलेगी, बहुत ज्यादा कलर्स मिलेंगे। इसमें सब कुछ ज्यादा है और सब कुछ अच्छा है, लेकिन फिर भी ह्यूमंस की नॉर्मल आंखें full HD के बाद बहुत ज्यादा अंतर देख नहीं पाती हैं। भाई आपका display 5 इंच का होगा, 6 इंच का होगा, 10 इंच का होगा, उससे ज्यादा तो होगा नहीं। अब आप 20 इंच का display लेके तो घूमेंगे नहीं, लेकिन फिर भी अगर इसमें आपको फर्क बताने के लिए कहा जाए तो आप नहीं बता पाएंगे। Full H D, two K, four K, इनमें आप फर्क नहीं बता पाएंगे। अब इससे ऊपर आता है 8K resolution. 8K resolution बहुत ज्यादा ही बड़ा हो गया, मतलब उसमें फोन को उसकी जरूरत ही नहीं है। 8K अगर आप बहुत बड़े स्क्रीन में देखेंगे आपको उसका resolution समझ में आएगा, लेकिन आप छोटे से display में अगर 8K resolution के साथ कुछ देखेंगे तो आपको फर्क पता ही नहीं चलेगा कि ये 8K है या 4K है। अब इसके साथ साथ हम कुछ चीजें और समझ लेते हैं, जैसे SD resolution में हमारे पास लगभग 307K pixels होते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम HD में, हमारे पास लगभग 921K pixels होते हैं। इसके बाद full HD में, full HD resolution में हमारे पास लगभग 2 मिलियन पिक्सल्स होते हैं। इसके बाद 2K resolution में 3.7 मिलियन पिक्सल्स होते हैं और 4K में लगभग 8.8 मिलियन पिक्सल्स होते हैं, यानी कि 2K से डबल से भी ज्यादा। तो इतने ज्यादा पिक्सल की इतने छोटे से display में जरूरत ही नहीं पड़ती है। वहीं 8K में तो भैया 3 करोड़ से ज्यादा पिक्सल्स होते हैं, मतलब अब इससे ज्यादा तो अब क्या ही बोलें, काफी है। अब ये भी समझना जरूरी है कि हमारे स्मार्टफोन में कितना resolution जरूरी है, या फिर कह लें कि कितना resolution बेहतर है। मेरे हिसाब से full HD काफी है। अगर आप उससे ऊपर जाना चाहते हैं, आपको और ज्यादा पंची कलर्स चाहिए, और ज्यादा आपको ब्राइटनेस चाहिए, और ज्यादा आपको पिक्सल्स चाहिए, तो इसके लिए आप 2K में शिफ्ट हो सकते हैं। 2K better है full HD से, ये तो आप समझ ही गए हैं। इसके बाद बात करूं अगर मैं 2K से ऊपर की कि भैया 4K, 8K इनमें से कौन सा लेना चाहिए, मेरे हिसाब से इतने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि हमारी आंखें उतना ढंग से देख भी नहीं पाएंगी, ना आप उसमें फर्क पता कर पाएंगे। ऊपर से डिसएडवांटेज भी बहुत ज्यादा है। अगर आपके फोन में एक 4K resolution वाली स्क्रीन होगी तो उसमें प्रोसेसिंग बहुत ज्यादा होगी, आप कोई भी फोटो खींचेंगे, कोई भी वीडियो बनाएंगे, उसमें प्रोसेसिंग बहुत ज्यादा होगी, प्रोसेसर में लोड पड़ेगा। अगर प्रोसेसर में लोड पड़ेगा तो सीधा सा असर आपकी बैटरी में होगा, बैटरी कंजप्शन भी ज्यादा हो जाएगा, प्रोसेसर में भी ज्यादा लोड पड़ेगा। तो इन सारी चीजों को से आप ये समझ सकते हैं कि बहुत ज्यादा resolution की जरूरत नहीं है, जितना हमको जरूरत है उसमें full HD काफी है। उससे ऊपर जाना चाहते हैं 2K चले जाइए, बहुत है, इससे ऊपर की जरूरत नहीं है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को resolution के बारे में अच्छे से समझा पाया होऊंगा और आप लोग समझ पाए होंगे। अगर मेरी बातें समझ आई हो, पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को क्लिक करिए, जिससे मेरे वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। जय हिंद।